हेलो दोस्तों स्वागत है एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो में मेरे पास आठ चुका है इन्फिनिक 020 और आज की सुन में इसका इंबॉक्सिंग और एक फुल ओवर्वियू करेंगे जानेंगे फोन कैसा दिखता है फोन के अंदर क्या खास फीचर है और फोन जो है किस प्राइस में आता है और साथ-साथ क्यों आप इस फोन को बाय करे या फिर क्यों नहीं करे तो वीडियो को जो है स्टिल एंट तक देखिएगा इन सारे सवालों के जवाब आपको वीडियो में मिल जाएंगे तो फड़ा परसी इस बिलोग को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंगे टाइम तो लेट्स गो बॉक्स कुछ इस तरिका का नजर आ जाता है Intrink 020 का लेट एंड साइड में 020 राइट एंड साइड में 2W सर्टिफिक्शन दिया गया है लो ब्लू लाइट का साइड साइड सेफ फास चार्जिंग के लिए उपर की तरफ Intrink का ब्रैंडिंग है नीचे तरफ जो है कलर मेंशन किया गया है बेरेंट मेंशन किया गया है पिछे तरफ देखेगा तो यहाँ पर सारे स्पेक्ट देखने मिल जाते हैं साइ-साइड यहाँ पर प्रैस मेंशन के गया और सारवेल मेंशन के गया प्रैस के बात करें तो बॉक्स को पर 24999 लिखा गया है पर यह आपको मिल जाता है 17999 में Flipkart से नीचे डिस बॉक्स में लिंक दिया गया है आप वहाँ से बाइक कर सकते हैं Start value की बात करें, तो hit के लिए मिल जाता है 1.074 WKG, body के लिए मिल जाता है 1.057 WKG, खिलाल जो है box को करते हैं, फड़ा फड़ा से open, box open करते ही सबसे पहले हमें देखने हों बल जाता है हमारा device, device के तरफ आएंगे बाद में पहले box content देख लेते हैं, उसके बाद में देखने हों मिल जाता है 45W का ये Infinix का fast charger, जो कि आपके phone को काफ़ी fast charge कर देगा, देन हमें देखने हों मिल जाता है USB Type-C cable, जिससे आप जो अपने phone को charge कर सकते हैं, उसके बाद में देखने हों मिल जाता है semi-jector tool, उसके बाद देखनों मिल जाता है यूजर मैनुवल गाइड और एक डॉलर का नोट जो कि आप यहाँ पर Infinix X Club membership के लिए यूज कर सकते हैं देन में at the last cover देखनों मलता है जो कि silicon case है काफी अच्छी quality का case है फोन पे जो है लगा कर आप जो है फोन को पहले दिन से इस्तमाल कर सकते हैं और जो है box के अंदर में कुछ खास देखने को नहीं मिलता है फोन की बात करें तो no doubt phone देखने में premium नजर आ जाता है back आपको जो है glass type का finish देखने मलता है मतलब plastic नहीं है glass जैसा यहाँ पर जो है boxy design के साथ कुछ इस तरीके का आपको जो है sides देखने को मिल जाता है बागी camera bump यहाँ पर जो है थोड़ा निकला हुआ है but cover लगा कर यहाँ पर camera bump को आप जो है बड़े अराम से छिपा सकते हैं ports की बात करें तो नीची की तरफ मिल जाता है आपको 3.5 audio jack primary mic देखने मलता है primary speaker देखने मल जाता है c type port दिया गया है left hand side में आपको sim tray दिया गया है जहाँ पर at a time आप दो sim card और एक memory card के इस्तमाल कर सकते हैं जो की कापी अच्छी बात है right hand side में आपको volume button देखने मलता है power button देखने मलता है और power button में ही आपको fingerprint scanner देखने मल जाता है उपर की तरफ यहाँ पर आपको secondary noise question mic देखने मलता है साथ साथ secondary speaker भी देखने मल जाता है बागी जो है screen guard यहाँ पर आपको pre-applied देखने मलता है phone के उपर display की बात करें तो 6.7 inch का full HD AMOLED 90 Hz दिस्पे दिया गया है daylight में काफी अच्छा देखने से visible हो जाता है brightness काफी अच्छा यहाँ पर दिया गया है इनफेक्ट वीडियो बगएर आप इस phone में देखेगा तो आपको काफी अच्छा लगएगा क्योंकि bezels आप देखेगा काफी कम दिया गया है इवेंट यहाँ पर जो नीचे का chin है वो भी जो है आपको similar देखने मलता है उपर के chin जैसा तो यहाँ पर एक तरह का आपको similar bezel देखने को मिल जाता है जिस वोसे वीडियो अगर आप इसमें enjoy करते हैं काफी अच्छे तरगे से यहाँ पर enjoy कर पएगा stereo speaker होने के वाज़े से यहाँ पर sound भी जो है काफी अच्छा है आप यहाँ पर जो है सुन लीजिए so जैसा कि आपने इसका sound सुना यहाँ पर जो sound है वो काफी अच्छा है loud तो नहीं बोलूँगा बट normal है medium पकड़ सकते हैं studio speaker होने के वाज़े से यहाँ पर जाए movies वेगर आप कुछ इससे किसा hold करके enjoy करते हैं तो left का right का दोनों अलग अलग sound आपको मिलेगा जो कि काफी अच्छा लगता है DTS का support दिया गया है तो definitely यहाँ पर media consume करते वक्त आपको कोई भी issue नहीं होगा game खिलते वक्त भी यहाँ पर sound वगर आपको काफी अच्छा सुनने को मिलेगा जो कि मुझे काफी अच्छा लगा इसका speaker कर नेक्स्ट बात कर लेते हैं इस phone के hard यान की processor के बारे में तो यहाँ पर आपको साहसात आप चाहते हैं SD card लागा कर अपने storage को expand कर सकते हैं बैटरी को बात करें तो इस phone में आपको 4500 mAh बैटरी दिया गया है 45W का fast charger box में प्रोवाइड कर आ जाता है जल्दी मेरे चैनल पर charging test available हो जाएगा तो चैनल को subscribe कर लिजेगा day to day life users के लिए फोन काफी बढ़िया है normally यहाँ पर काफी अच्छे देख सब वर्क करेंगा कोई भी lack frame drop देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि Mediatek G99 काफी tested processor है और मैंने इस type का phone काफी सारा review किया हुआ है और एक भी phone में कोई भी issue हमें देखने को नहीं मिला हाँ यहाँ पर ज 5G नहीं दिया गया उसका भी एक प्लस पॉइंट आप पकड़ सकते हैं कि 5G जितने भी मैंने टेस्ट बगेरा किया है अभी Kolkata में 5G उतने अच्छे थी से आया नहीं और जहां पर आया है अगर मालीजा आप एक speed test करते हैं 5G का तो वहां पर करीब आपका एक सो से डेर सो एम भी जो है गयाब हो जाता है सिर्फ speed test करनेगा मतलब speed इतना जाद है 5G का आप कुछ भी open किजिएगा फटा फट करके आपका internet डेटा जो है वो गयाब हो जाएगा तो मेबी जो है जो लोग 5G वगेरा जो है फोन लिये हुए वो काफी कम ही यूज करेंगे 5G जहातर 4G रिचार्ज करेंगे कि 5G जो डेटा 1GB का फटा फट उड़ता जाएगा और 5G जब लॉंच करेगा पता नहीं क्या प्राइस में लॉंच होगा अभी फिलाल 4G फोन ठीक है बागी इसका जो की हाइलाइट है वो है इसका front camera 60 में एफिसल का आपको selfie camera देखने मलता है OIS के साथ साथ यहां पर आपको जो है front flash भी देखने को मिल जाता है साथ साथ रियर में आपको triple camera setup देखने मलता है 108 में आपसे का primary lens दिया गया है 13 में आपसे का wide angle lens देखने मिल जाता है और एक depth sensor आपको देखने मलता है quad LED flash दिया गया है बागी यहां पर यहां काफी बढ़िया ह पहले आप जो है video sample देख लीजिए अभी जो आप यह वीडियो देख पा रहे हैं इसे मैं 1080p 30 पे इसके front camera से record करूं कुछ इस तरीका video आपको देखने हो मिलेगा stabilization मैंने अभी on नहीं किया है तो यहां पर जो footage है वो आपको हलका फुलका शीक नज़ आ जाएगा बागी यहां पर dynamic range काफी बढ़िया है background भी जो है कितना capture कर रहा है आपकी देख पार होंगे अब मैं switch करता हूं 60 पे अभी जो आप यह वीडियो देख पा रहे हैं इसे मैं stabilize रहता है या नहीं सो आप यह वीडियो देख पा रहे हैं यहां पर मैंने stabilization को on कर दिया है और बाइडिफॉल्ट यह stabilization on होते ही 30 पे switch हो जाता है 60 पे यहां पर stabilization जो है on नहीं होता है और अब आप देख पार होंगे footage कितना stabilization मैं चल कर जो है आपको थोड़ा सा दोड़कर यहां पर जो है वीडियो दिखा रहा हूं तो आपको आइडिया हो जाएगा इसका stabilization कैसा है हाला कि front camera में इसका OS दिया गया है तो यहां पर जो है stabilization on करती हलका सा video crop हो जाता है मतलब थोड़ा सा अगर आप देखेगा normal footage के मुकाबले यहां पर थोड़ा सा क्रॉप हो गया है तो यह वाला थोड़ा सा है stabilization on करते ही थोड़ा सा क्रॉप हो जाता है अब जब यह वीडियो देख पा रहे हैं इसे मैं इसके रियर कैमरा से रिकॉर्ड करों यहां पर मैं इस्टिवेशन को on कर दिया है थाउजन टीपी 30 पे रिकॉर्ड हो रहा है थाउ और इवन कलर भी आपको काफी हद तक नैचरल देखने को मिल रहा है जो कि मेरे साब से यहां पर काफी सही है अब यह जो आप वीडियो देख पा रहे हैं इसे मैं थाउजन एटीपी 60 पे रिकॉर्ड कर रहा हूं देख पार होंगे वीडियो कितना जादा स्मूध हो जाता यहां पर मैं मूफ कर रहा हूं तो आपको शेक भी नजर आ जाएगा इवेन अगर आप नोटिस कीजिएगे यहां पर आसपास के एडिया को देखिए ब्लैक नहीं कर देता है विजिबिलिटी काफी बढ़ी है और सन को भी काफी अच्छे थे किसे वीडियो में ले रहा है यह चीज जो है इसका काफी अच्छा था फोकस को चेकर थे करते हैं इस तो फोकस अब जो कर रहा है अब जो आप यह वीडियो देख पा रहे हैं यह मैं इसके वाइड अंगल कैमरा से रेकॉर्ड कर और यहां पर वाइड अंगल कैमरा में आपको 60 पिस का उप्शन देखन गुल मिल जाता है मतलब stabilization video आपको मिल जाता है कुछ इस तरीकए का है और color की बात करों और यहां पर विडियो quality की बात करों तो आपको mananga पर यहाँ पर देख पा रहेетिग यहाँ चेकर लिए ना ब कि आते में नर्फोक மरा indication यहांपर आपको रेकॉर्ड कर सकता है नहीं मिलेगा कैमरा में आप रिकॉर्ड नहीं कर पहेंगा काम नहीं पड़ेगा बाकी नॉर्मल में कैमरा से आप यहां पर बात करते हैं इमेजस की तो यह आप इमेजस देख पा रहोंगे इससे मैंने इसके रियर कैमरा से कैप्चर किया है डीटेल्स में अगर जाते हैं तो 29.1 इंभी यहां पर शो कर रहा है क्योंकि मैंने 108 मिया फिसल को एनेबल किया हुआ था अब यहां पर जूम करते ह असली टेस्ट तो जूम में होगा तो यह देखिए यहां पर जो है यह फैन है यह आपको क्लियर नोटिस हो रहा होगा और यह काफी ज़ादा जूम भी होता है और यहां पर एक डिश है अगर मैं इसको जूम करता हूँ तो यह देखिए यहां पर टाटा जो लिखा हुआ ह वो आपको clearly notice हो रहा है अब यहाँ पर same image है बस मैंने यहाँ पर 108 में अपसल को off कर दिया था 4.3 MB इसने capture के हुए और अगर मैं इसको zoom करता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपको टाटा लिखा हुआ मिलेगा बट clarity उतना खास आपको देखने होगा नहीं मिलेगा जितना 108 में अपसल बोलने के मतलब यह है यहाँ पर दोने images kind of similar capture हो रहा है थोड़ा बहुत का फर्क रह रहा है pixel binding technology यूज होता है तो थोड़ा बहुत का ही फर्क है और अगर आप 108 में अपसल enable करके हमेसा image capture करें आपका memory काफी जल्दी फूल हो जाएगा तो normally image काम चलाइए काफी बढ़िया है बागी image photos बगएर है यह काफी बढ़ियां capture करता है friend camera selfie की बाद करें तो यह काफी बढ़ियां है यह जो आप selfie देख पार होंगे इसे मैंने आपका 60 megapixel के enable करके capture किया है और clarity देखिए मेरे एक एक जो है यह beard के hair को clearly दिखा रहा है और उसके बाद यहाँ पर normal वाला है इसमें देखिए 3.6 MB यहाँ पर यूज किया है इसने और अगर मैं इसको दिखा हूँ तो यहाँ पर भी आपको clarity नजर आएगा बड़ उतना खास आपको clarity देखने को नहीं मिलेगा बागी यहाँ पर portrait selfie भी यह काफी बढ़ियां capture करता है अगर आप देखिए OS होनी की वैसे यहाँ पर जाए age detection इसका काफी अच्छा आता है यह देखिए यहाँ पर जाए ear के तरफ देखिएगा तो यहाँ पर काफी बढ़ियां age detection इसने किया हुआ है यह देखिए hairs को अगर ले दिजे तो यहाँ पर जाए portrait selfie का age detection इसका काफी बढ़ियां यह next selfie है यह देखिए यहाँ पर कितना अच्छे देखिसे इसने क्या हुआ है even आप यहाँ पर selfie के aperture वगर को कम कर सकते हैं उसके बढ़ यहाँ पर normal selfie वगर काफी बढ़ियां आ जाता है यह कुछ normal sample wide angle sample की बात करें तो यह देखिए यहाँ पर normal sample है अगर इसके color को notice कीजेगा तो यह orange कुछ इस तरीके का है और अगर मैं wide angle में जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर orange एकदम similar type का आपको यहाँ पर color मिल जाता है कुछ खास जादा फरक नहीं पड़ता है color के मामले white angle यहाँ पर जाए काफ़ी बढ़िया images यह capture करता है बागी portraits की बात करें तो यह देखिए यह portrait जो है काफ़ी अच्छा आया है यहाँ पर मैंने camera का portrait लिया था और यहाँ पर मैंने mobile के बकसे का portrait लिया था और यह वाला sample shot है यह काफ़ी अच्छा आया है तो after all यहाँ पर images यह काफ़ी अच्छा capture कर लेता है और videos भी यहाँ पर काफ़ी बढ़ियां आ जाता है तो definitely आप जो है इसको camera के मामले में देख सकते हैं software की बात करें तो out of the box आपको android 12 देखने हो मिलता है जो कि यह XOS 12 यहाँ पर आपको काफ़ी सारे feature भी देखने हो मिल जाता है जिसको मैं dedicatedly आपको अलग से video करके बताऊंगा बाकी अगर बात करें यहाँ पर software update के मामले की तो यहाँ पर आपको 13 मिल जाएगा update एक update जो प्रॉमिस किया गया सासाथ दो साल का आपको security update भी मिलेगा जियां यहाँ पर जो है इन्फिनिक्स ने बताया हुआ है कि दो साल का security update आपको इस phone में मिल जाता है सासाथ एक Android update आपको मिलेगा यानि कि Android 13 यहाँ पर इस phone में आपको जो अपडेट मिल जाएगा जो कि काफी अच्छी बात है Geekbench score की बात करें तो single core में score किया है 551 multi score में score किया है 1809 sensors की बात करें तो इस phone में आपको हर तरह का sensor देखते हो मिल जाता है temperature, magnetic, axometer, gyro, साथ साथ light, proximity, gravity, step counting हर तरह का sensor दिया गया है sensors के मामल में यहां पर जो है कोई भी कंजूसी नहीं किया गया है wide one security level की बात करें तो यहां पर L1 का support दिया गया Amazon, Netflix वगरे में full HD content का मज़ा बड़े अराम से आप उठा पाएंगे camera tap की बात करें तो जी हां यहां पर आपको camera tap का भी support देखने को मिल जाता है multi touch की बात करें तो यह phone जो at a time 5 multiple touch को ही support करता है 10 होता तो काफी बढ़िया होता so friends, hopefully आपको Infinix 020 का unboxing video और review video पसंद आओगा बाकी मेरे उपिन की बात करें तो phone काफी अच्छा है fast look wise यहां पर premium लगता है metal frame दिया गया और in fact इसका जो display है bizles देखिएगा एकदम कम दिया गया है ना के बड़ाबर यहां पर अपतर चलता है studio speaker है movie अगर हमें enjoy करते वक्ट आपको काफी अच्छा जो है लगेगा left का left में right का right में sound आएगा और even काफी smooth है 90 Hz AMOLED display दिया गया है side mounted fingerprint scanner काफी fast work करता है आप just touch कीजिया और यह open हो जाता है face no lock भी इसका जो है काफी अच्छे तेकर से work करता है just यहाँ पर face को लाइए थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगता है बट यहाँ पर जो है दोनों अच्छे तेकर से work करता है तो security के मामिलें भी भी कोई issue नहीं है 4G जो है यहाँ पर है यही एक कमी है otherwise इसका camera काफी अच्छा है मतलब price section की साबसे यहाँ पर stabilization दिया गया है even photos वे काफी अच्छा capture करता है wide angle हो चाहे इसका normal camera color accuracy काफी सही है dynamic range काफी बढ़ियां capture कर लेता है तो camera के मामिले में कोई भी issue नहीं है बस यहाँ पर 5G होता तो मज़ा आ जाता एकदम जो है मतलब मक्कन एकदम मस्त होता but 5G कभी अपने ही नुकसान है जैसे कि मैंने बोला मैंने एक बाद speed test किया था गर्भी 1200 MB खर्चा हो गया था जहाँ पर 4G में जो है 20 MB के around speed test में जाता है तो यह थोड़ा सा disappointed वाला बात है ठीक है अपने अपना प्रिफर पढ़ता है जब 5G लाँच होगा क्या प्राइस में लाँच होगा इससाब से लोग फोन बाइ करेंगे 4G में या फिर 5G में जिनरली 5G फोन जब भी लाँच हो रहा है वो तो अभी सस्ता सस्ता में मिल जा रहा है बट 5G डेटा का क्या प्राइस होगा वो अभी तक हमें आइडिया नहीं है में भी 5G डेटा का प्राइस 4G से जादा obviously हो गई और 5G डेटा जो है काफी जल्दी-जल्दी खतम भी हो जाएगा क्योंकि उसका स्पीड जादा रहेगा और आप ब्राउस कीजेगा तो जटा जट खुलेगा तो obviously जटा जट डेटा भी जाएगा और 4G उस मामले में काफी सही है काफी लोग जाए 5G फोन तो ले लिए है बट वो यूस करेंगे 4G ही तो ठीक है बाई यह आपके choice के उपर depend करता है बट 5G होता तो ठीक रहता मेरा opinion यह है बागे hopefully आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपको यह वीडियो कैसा लगा नीचे comment screen में comment करना बिल्कुल ही मत बुलियागा और साथ साथ वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर से like कर दीजेगा चैनल को subscribe करके बिल आपको प्रेस्क्रिप के all पे किलिक दिया बागे मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वांटिन के साथ तब तक लिए टाटा बाई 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 और यूएस तरिये मुस्कुरात रिये और बनेरिया आर जे टेक्निकल से साथ